नमस्कार, आप देख रहे हैं eye India और मैं हूं पंकज सिंह गौर।
और मैं हूं सत्या सिंह।
पेश हैं sitapur की सुर्खियों वाला खबरनामा। महोली के चर्चित रिटायर्ड शिक्षक और तांत्रिक कमलेश चंद्र मिश्र के ब्लाइंड मर्डर केस का पुलिस ने सनसनीखेज खुलासा किया है। एसपी आरपी सिंह ने बताया कि रिटायर्ड शिक्षक कमलेश मिश्र की हत्या तंत्र मंत्र साधना के नाम पर किए गए आपत्तिजनक कृत्यों का बदला लेने के लिए की गई है। हत्या उनके शिष्य मुकेश शुक्ल ने असलहे से गोली मारकर व चाकुओं से गोद कर की है। हत्या का षड्यंत्र उसकी मौसी सालू व उसके दामाद अंकुल मिश्र ने रचा था। दरअसल अंकुल मिश्र के बच्चे नहीं थे। उधर मुकेश शिक्षक से तंत्र विद्या सीख रहा था। ऐसे में मुकेश ने अपनी मौसेरी बहन यानी अंकुल की पत्नी की मुलाकात तांत्रिक शिक्षक से करवाई। शिक्षक पिछले दो वर्षों से तंत्र मंत्र के नाम पर खेल कर रहा था, लेकिन कोई औलाद नहीं हुई। ऐसे में अंकुल व उसकी सास सालू ने सामाजिक लोकलाज का हवाला देते हुए मुकेश पर शिक्षक को निपटाने का दबाव बनाया और 11 सितंबर की रात मुकेश ने शिक्षक को गोली मारकर उनका काम खत्म कर दिया।
एसपी आरपी सिंह की सूझबूझ के चलते उनके अधीनस्थ 24 घंटे में ही घटना से पर्दा हटाने में कामयाब हो गए। एसपी ने घटना स्थल पर पहुंचकर शनिवार को ही जांच का एंगल तय करते हुए अपर पुलिस अधीक्षक उत्तरी डॉक्टर राजीव दीक्षित की अगुवाई में मोहाली कोतवाल ब्रजेश मिश्रा, कोतवाल महमूदाबाद अनिल कुमार पांडे, एसएचओ खैराबाद धर्म प्रकाश शुक्ला, कोतवाल मिश्रिक मनोज यादव व एसएचओ मानपुर राय साहब द्विवेदी के साथ ही स्वाट टीम प्रभारी ज्ञानेंद्र सिंह और सर्विलांस टीम प्रभारी विजयवीर सिंह को खुलासे के लिए लगा दिया था। पुलिस ने एसपी के सुझाव एंगल पर जांच करते हुए कुछ ही घंटों में घटना का खुलासा कर दिया।
तांत्रिक शिक्षक की करतूतों का खुलासा होने के बाद घटना को लेकर चल रही ब्राह्मण पॉलिटिक्स हवा में गोते खा गई। बता दें, आम आदमी पार्टी ने घटना के चंद घंटे बाद ही प्रदेश अध्यक्ष सभाजीत सिंह को भेजकर राजनीतिक हवा देने की कोशिश की थी। वहीं रविवार को सपा ब्राह्मण सभा के अध्यक्ष मनोज पांडे भी मृतक के घर पहुंचे थे। नेताओं के आगमन से पुलिस हलकान जरूर रही और नेताओं को रोकने में पूरी ताकत झोंकती दिखी।
जनपद में कोरोना का डेथ रेट बढ़ने लगा है। जहां पहले 15 से 20 दिन में कोरोना से मौत की खबर आती थी, वहीं अब सप्ताह भी नहीं बीत पाता और कोई न कोई मरीज काल के गाल में समा जाता है। रविवार भोर भाजपा के पूर्व जिला उपाध्यक्ष रामेंद्र शुक्ला की मौत एल2 अस्पताल में इलाज के दौरान हो गई। रामेंद्र की शनिवार हालत बिगड़ने पर रात में उन्हें भर्ती कराया गया था। अब तक जनपद में कोरोना से 24 जिंदगी खामोश हो चुकी हैं।
जनपद में कोरोना का कहर थम नहीं रहा है। 24 घंटे में 42 कोरोना के मरीज मिले हैं। शहर के आलमनगर, प्रेमनगर व शिवपुरी में दो दो और लोनियनपुरवा, श्रीनगर कॉलोनी व आनंद नगर में एक एक केस मिला है। खैराबाद के बीसीएम हॉस्पिटल में तीन नए मरीज मिलने से हड़कंप मच गया है। खैराबाद कस्बे में छह और महोली में तीन मरीज मिले हैं। बिस्वा हरगांव, लहरपुर, मछरेटा, महमूदाबाद, मिश्रिक व रामपुर मथुरा में दो दो मरीज मिले हैं। एलिया बेहटा, कसमंडा पहला और पिसावा में एक एक केस निकला है।
पूर्ववर्ती जिलाधिकारी अखिलेश तिवारी के जाने के चंद घंटे बाद ही काफी समय से प्रशासन और स्वास्थ्य महकमे के बीच बिगड़ी चल रही ट्यूनिंग सेट हो गई है। रविवार को नवागत जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज ने सीएमओ आलोक वर्मा के साथ रविवार को L1 और L2 का निरीक्षण किया और सेहत महकमे के इंतजामों पर संतोष व्यक्त किया। जिलाधिकारी ने बताया कि जनपद में L2 अस्पताल की व्यवस्थाएं ठीक हैं। वेंटिलेटर की सुविधा के साथ ही पर्याप्त बेड उपलब्ध हैं।
नवागत जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज ने कोविड की जंग में सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क को मजबूत हथियार बताया है। उन्होंने जनमानस से मास्क लगाते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का आह्वान किया है और अधीनस्थों को इस व्यवस्था का पालन सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है। जिलाधिकारी का कहना है कि मास्क कई मायनों में फायदेमंद है। इसे लगाने से खुद के साथ दूसरों को संक्रमित होने से बचाया जा सकता है।
गोंडा के हादसे के बाद भी लोग सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं। गनीमत रही कि रामपुर कला इलाके के कंडोरा गांव में गोंडा जैसी घटना टल गई। दरअसल गांव के पैंसठ वर्षीय मैकू की बकरी का बच्चा कुएं में गिर गया। बच्चे को बाहर निकालने के लिए मैकू कुएं में घुस गए और बेहोश हो गए। ऐसे में मैकू को निकालने के लिए उनका बेटा ब्रजेश भी कुएं में घुसा और वह भी बेहोश हो गया। ग्रामीणों ने सजगता दिखाते हुए कुएं में पानी डालकर टेबल फैन से हवा चला दी और पुलिस को सूचना दी। हेड कांस्टेबल सुधीर सिंह व होमगार्ड घनश्याम मौके पर पहुंचे और ग्रामीणों की मदद से बाप बेटे को कुएं से बाहर निकाला। इलाज के लिए दोनों को सीएचसी महमूदाबाद भेजा गया है।
कमलापुर थाना क्षेत्र के गोन नदी पुल के निकट अज्ञात चार पहिया वाहन ने साइकिल को टक्कर मार दी। हादसे में साइकिल सवार ओलरा निवासी 70 वर्षीय बैजनाथ घायल हो गए। वहीं साइकिल चला रहे उनके भाई को खास चोट नहीं आई। डायल 112 पुलिस के एसआई रजनीश वर्मा, आरक्षी अभय मिश्रा और होमगार्ड ब्रजेश कुमार व धीरेन्द्र प्रताप सिंह घायल बैजनाथ को जब एंबुलेंस से जिला अस्पताल ले जा रहे थे तो उसकी रास्ते में मौत हो गई।
हरगांव थाना के गाँव मुद्रासन में युवक पवन कुमार मिश्रा ने कमरे में फांसी लगाकर जान दे दी। उसकी पत्नी अलका ने बताया कि पवन आर्थिक तंगी से जूझ रहा था। लॉकडाउन के चलते उसकी नौकरी भी छूट गई थी। वह पंजाब की किसी धागा फैक्ट्री में काम करता था।
पिसावा थाना क्षेत्र में चोर पुलिस के लिए सिरदर्द बन गए हैं। ताबड़तोड़ चोरी की घटनाओं से इलाका दहल गया है। शनिवार रात चोरों ने सहुआपुर चौराहे पर खान जड़ी बूटी स्टोर का ताला तोड़कर तीस हजार की नकदी सहित लाखों के माल पर हाथ साफ कर दिया। दुकानदार साद खान ने पुलिस को तहरीर दे दी है। साद ने बताया कि इससे पहले भी उनकी दुकान में चोरी हो चुकी है।
हरगांव के रामपुर बरौरा में भुवनेश्वरी देवी मंदिर के सामने कई दिनों से खराब पड़ी हाई मास्ट लाइट नहीं बनवाई गई है। इससे श्रद्धालुओं व ग्रामीणों में आक्रोश व्याप्त है। बबलू मिश्रा, इंद्रपाल, राजकुमार, कन्हैयालाल, शिवेदर आदि ने हाई मास्ट लाइट सही करने की मांग की है।
हर गाँव के सरस्वती शिशु मंदिर के सामने इंडिया मार्क का हैंडपंप खराब है। भीषण गर्मी में लोगों को पेयजल की किल्लत हो रही है। नरेश, पुनीत, मोनू गुप्ता, आनंद अवस्थी आदि ने नल सही कराने की मांग की है।
थाना थान गाँव के गाँव जंगल टापरी गाँव में 21 वर्षीय बिंदेश्वरी की सर्पदंश से मौत हो गई। सर्पदंश की जानकारी होने के बाद परिजन काफी देर तक झाड़ फूक के चक्कर में पड़े रहे। हालत बिगड़ने पर उसे अस्पताल ले जाते समय उसकी मौत हो गई।
सिधौली क्षेत्र के कंचनपुर विद्युत उपकेंद्र के भवानीपुर गाँव में सप्ताह भर से ट्रांसफार्मर खराब है। ग्रामीण अंधेरे में जीने को मजबूर हैं। राजू, अरविंद, दिलीप, अखिलेश, पवन, रामू, इंद्रेश ने बताया कि कई शिकायत की जा चुकी हैं, लेकिन कोई ध्यान नहीं दे रहा है।
पूर्व मंत्री व सपा ब्राह्मण सभा के अध्यक्ष विधायक पवन पांडे समर्थकों के साथ मोहल्ली शिक्षक परिवार से संवेदनाएँ जताने जा रहे थे। अटरिया में उन्हें पुलिस ने रोक लिया। ऐसे में पवन पांडे, निर्मल वर्मा आदि धरने पर बैठ गए। पुलिस नेताओं को लेकर गेस्ट हाउस पहुँची, जहाँ से एसपी की अनुमति के बाद तीन गाड़ियों को मोहल्ली जाने की अनुमति दी गई।
नवागत जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज रविवार को पावन तीर्थ नैमिष पहुंचे। यहां उन्होंने प्रधान पुजारी जगदम्बा प्रसाद शास्त्री के सानिध्य में वैदिक रीति से पूजन अर्चन किया। इसके बाद चक्रतीर्थ पहुंचे। यहां पुजारी राजनारायण पांडे ने पूजन कराया और तीर्थ का महत्व बताया। जिलाधिकारी हनुमानगढ़ी भी पहुंचे।
sitapur के खैराबाद में महंत बजरंग मुनिदास और भाजपा नेता साकेत मिश्रा के बीच छिड़ा शक्ति प्रदर्शन कहीं बड़ा बवाल न करा दे। शनिवार को भाजपा नेता साकेत मिश्रा ने थाने का घेराव कर बड़ी संगत कमाल सराय के महंत बजरंग मुनिदास पर कई गंभीर आरोप जड़े थे। जवाब में रविवार को बजरंग मुनिदास ने थाने का घेराव कर भाजपा नेता साकेत मिश्रा पर पलटवार किया। यही नहीं, बाबा के समर्थकों ने अपने हाथों में साकेत मिश्रा विरोधी तख्तियों को लेकर उनके खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। दरअसल संगत की जमीन को लेकर खैराबाद कस्बे में काफी दिन से बवाल हो रहा है। दशकों से जिस जमीन पर लोग काबिज हैं, बाबा उसे अब संगत की जमीन बताकर खाली करवाने में जुटे हैं। इसके विरोध में खुलकर साकेत मिश्रा के आने के बाद महंत ने भी नारेबाजी का जवाब नारेबाजी में दिया। खैराबाद इंस्पेक्टर धर्म प्रकाश शुक्ला के समझाने बुझाने पर नाराज महंत समर्थकों के साथ संगत लौट गए। महंत ने बताया कि उनकी बात मुख्यमंत्री से हो गई है, पाँच दिन बाद मिलने का समय मिला है, सारी हकीकत से अवगत करा देंगे।
हिंदी दिवस की पूर्व संध्या पर साहित्य सृजन मंच बिसवां के संयोजन में गोष्ठी का आयोजन किया गया। गोष्ठी में कवियों एवं साहित्यकारों ने हिंदी की आवश्यकता और महत्व को रेखांकित करते हुए विचार रखे। गोष्ठी में साहित्यकार समीक्षक डॉक्टर शैलेश, संदीप मिश्र, मनोज, रामकुमार, रामदास गुप्ता आदि ने हिस्सा लिया।
पिसावा क्षेत्र में एम्बुलेंस चालक का अमानवीय चेहरा सामने आया है। यूपी बत्तीस बीजी नौ दो आठ तीन एम्बुलेंस के चालक ने जल्लापुर में मिले एक लावारिस बुजुर्ग को सीएचसी पिसावा के सामने जमीन पर तड़पता छोड़कर चला गया। मीडिया के हस्तक्षेप के बाद चिकित्सकों ने बुजुर्ग को देखा और जिला अस्पताल के लिए रेफर कर दिया। डॉक्टर विवेक ने बताया कि मीटिंग चल रही थी, उसी दौरान एम्बुलेंस चालक मरीज को छोड़कर चला गया था।
सेवा भारती बिसवां इकाई के सह सचिव पूर्व तहसीलदार राम अवतार का निधन हो गया। भगवती सिंघल, पदमकांत शर्मा, नारायण अग्रवाल, मुन्नालाल गुप्ता, संकेत वर्मा, सुनील वाजपेयी, कैलाशनाथ रस्तोगी, आनंद खत्री, राहुल शुक्ला, पंकज श्रीवास्तव, घनश्याम शर्मा शोक की इस घड़ी में मौजूद रहे। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
देखते रहिए खबरनामा।
कोरोना काल में नए सदस्य बनाने के लिए एबीवीपी ने ऑनलाइन की राह पकड़ ली है। संगठन के पुष्पेंद्र वाजपेयी ने बताया कि पच्चीस हजार नए सदस्य जोड़े जाएंगे। अभियान 11 सितंबर से शुरू हो गया है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सत्तरवें जन्मदिवस पर भाजपा पूरे सप्ताह जनसेवा करेगी। सोमवार को सुबह 11 बजे से जिला अस्पताल में युवा मोर्चा रक्तदान शिविर लगाएगा। युवा मोर्चा के जिला संयोजक अनूप विश्वकर्मा ने बताया कि इस रक्तदान शिविर में युवा मोर्चा के 70 कार्यकर्ता रक्तदान करेंगे। इसके अलावा 17 सितंबर तक कई समाज सेवी आयोजन किए जाएंगे।
भाजपा के पूर्व जिला उपाध्यक्ष रामेंद्र शुक्ला की मौत पर नेताओं व कार्यकर्ताओं ने शोक व्यक्त किया है। जिलाध्यक्ष अचिन मल्होत्रा, विधायक ज्ञान तिवारी, सुनील वर्मा, महेंद्र यादव, रामकृष्ण भार्गव, सुरेश राही, शशांक त्रिवेदी, विश्राम सागर राठौर, रोहित सिंह, राजेश शुक्ला, राजेश्वर रस्तोगी, संजय मिश्रा, इंदु सिंह चौहान, नीरज वर्मा झल्लर, नैमिष रतन तिवारी, जया सिंह, उदित वाजपेयी, रमेश भार्गव, सुधीर सिंह, पशुपतनाथ धवन, उमाकांत मिश्रा आदि ने जिला कार्यालय पर दो मिनट मौन रखकर मृत आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की है।
मिश्रिख कोतवाली के जरीगवा सूरजपुर रोड पर मदन लाल पाल पुत्र सोहन लाल पर पशु चराते समय तीन अज्ञात मोटरसाइकिल सवार युवकों ने ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। अस्पताल ले जाते समय युवक की मौत हो गई। दिन दहाड़े सरेराह हुई इस घटना से क्षेत्र में सनसनी फैल गई है। पुलिस ने मौका मुआयना करके जांच शुरू कर दी है।
लहरपुर पुलिस ने नगर के एसआर पेट्रोल पंप कटरा के पास मुखबिर की सूचना पर लखीमपुर के मुन्ना को गिरफ्तार किया है। कस्बा चौकी इंचार्ज अजय कुमार रावत व सिपाही मनोज कुमार ने एक चोरी की बाइक बरामद की है। आरोपी ने बताया कि वह लहरपुर की कबाड़ मार्केट में बाइक बेचने आया था।
ब्राह्मण चेतना परिषद ने ब्राह्मण नेता प्रधान सुधाकर मिश्रा को पाँच जनपदों के ब्राह्मणों को ज्यादा से ज्यादा संख्या में परिषद में जोड़ने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। अब वह श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, बाराबंकी व बहराइच जनपदों के ब्राह्मणों को परिषद से जोड़ेंगे। उनको पदभार मिलने से लहरपुर क्षेत्र में हर्ष की लहर है। रविवार को लालपुर चौराहे पर उनका स्वागत किया गया। इस मौके पर विनोद, अशोक, कमल किशोर, रत्नाकर मिश्रा, अमरेंद्र अली हसन, रामनाथ निषाद, संतराम निषाद, मैकू निषाद, श्रवण कुमार मिश्रा, उपेंद्र जायसवाल, दीन बंधु आदि मौजूद रहे।
जिला नगरीय विकास अभिकरण डूडा के परियोजना अधिकारी सुधीर गिरी ने स्ट्रीट वेंडर्स से पीएम स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना का लाभ लेने का आह्वान किया है। उन्होंने बताया कि योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए नगर पालिका परिषद, नगर पंचायत या फिर विकास भवन स्थित जिला नगरीय विकास अभिकरण कार्यालय से संपर्क किया जा सकता है।
कोतवाली लहरपुर इलाके में बिस्वा मार्ग पर अकबरपुर गेट के निकट सड़क हादसे में शुभम गंभीर रूप से घायल हो गया। कोतवाल ओपी राय ने बताया कि हालत नाजुक होने के चलते इलाज के लिए जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया है। शुभम पुत्र रामकुमार वर्मा बाराबंकी जिले के जगदीशपुर का निवासी है।
अपराधों की रोकथाम के लिए sitapur पुलिस का अभियान रविवार को भी जारी रहा। कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने वाले नवासी व्यक्तियों से बारह हजार आठ सौ रुपये जुर्माना वसूला गया। यातायात नियमों का उल्लंघन करने वाले 60 वाहनों का चालान किया गया और समन शुल्क भी लिया गया। विभिन्न मामलों में वांछित बासठ अभियुक्त गिरफ्तार किए गए, जबकि 45 विवेचनाओं का निस्तारण किया गया। इसके इतर छह अवैध शराब कारोबारियों को 55 लीटर कच्ची शराब के साथ गिरफ्तार किया गया। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का।
देखते रहिए खबरनामा।
Excitement like never before. The world's favorite Indian.
ये समाजवादी झंडा, ये समाजवादी झंडा।
तांत्रिक शिक्षक कमलेश मिश्रा के घर महोली में परिजनों को सांत्वना देने रविवार को पूर्व मंत्री व सपा ब्राह्मण सभा के अध्यक्ष मनोज पांडे भी मृतक के घर पहुँचे थे। उनके साथ जिला अध्यक्ष छत्रपाल यादव, पूर्व विधायक अनूप गुप्ता, निर्मल वर्मा, रमेश चंद्र शुक्ला, जयमल सिंह, अशोक दीक्षित, सुरेंद्र अवस्थी, राजेश चौरसिया आदि मौजूद रहे। इस दौरान पूर्व मंत्री ने प्रदेश सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि प्रदेश में अराजकता का माहौल है, कोई भी व्यक्ति सुरक्षित नहीं है।
गोंदलामऊ ब्लॉक के जमुनापुर मिर्जापुर मार्ग पर निर्माण रुकने से ग्रामीण नाराज हैं। राष्ट्रीय लोक दल के जिला अध्यक्ष प्रवीण सिंह की अगुवाई में रविवार को ग्रामीणों ने प्रदर्शन किया। प्रवीण ने बताया कि लोक निर्माण विभाग ने किसानों के खेत खुदवा दिए हैं और निर्माण कार्य भी रोक दिया गया है। जल्द निर्माण न शुरू होने पर आंदोलन किया जाएगा। थाना अटरिया इलाके के गांव सहजनपुर के निकट युवक का संदिग्ध हालातों में शव मिलने से हड़कंप मच गया। शव के पास से बरामद बैग में मिले बैंक पासबुक व आधार कार्ड के अनुसार मृतक की शिनाख्त 30 वर्षीय अनीस पुत्र स्वर्गीय संतू निवासी मऊ के रूप में हुई है। ग्रामीणों की सूचना पर मौके पर पहुँचे थाना प्रभारी करुणेश सिंह ने शव को कब्जे में ले लिया है और पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
ग्रामीण अंचल में विकास के पहिए को गतिमान रखने के लिए आपका प्रिय चैनल eye India प्रतिबद्ध है। इसी मंशा से चैनल पर रोजाना प्रधान जी कहिन एपिसोड चलाया जा रहा है। सोमवार को 45वें भाग में ब्लॉक सकरन की ग्राम पंचायत पटना का हाल दिखाया जाएगा। इसे देखना न भूलें।
यह था आज का खबरनामा। देखते रहिए eye India. मुझे दीजिए इजाज़त।
शुभ रात्रि, शब खैर। आज के खबरनामा के प्रायोजक थे Shri Krishna group of institutions, Ahmednagar, Sitapur. सह प्रायोजक JPS Bajaj, station road, Sitapur.